ओम गुरुभ्यो नमः। ओम गम गणपतये नमः। ओम हुम हनुमते नमः। ओम रम रामाय नमः। ओम मातेश्वर्ये नमो नमः। शनि राहु जब कुंडली में किसी एक घर में बैठते हैं तो बनता है श्रापित योग, श्रापित दोष। महाराज एक बात बोलिए ना, एक तरफ योग बोलते हो, एक तरफ दोष बोलते हो। हाँ, जो जो दुर्योग होते हैं वही योग भी होते हैं। निर्भर करता है आपका कर्म। जहाँ कर्म से भाग्य बदलते, श्रमनिष्ठा कल्याणी है। ये कोई बुरा दुष्परिणाम खाली देता है ऐसा नहीं है। अगर इसको जो समझ सके और सही उपयोग कर सके, ये राजयोग कारक भी बनता है। बस ऊर्जा को समझना और उसी अनुसार अपने जीवन के कर्म मार्ग को सुधारना, सुपर एनर्जी को बैलेंस करना, दोनों ग्रहों को सही से समझना, भाव और भावाधि भावाधिपति को समझना, नक्षत्र, षडबल, ग्रहबल इत्यादि को समझना और दिशा निर्धारित करना, राजयोग बन जाते हैं। और खाली डरता डरना तो डरते ही रहना। क्यों लगते हैं ऐसा दुर्योग जीवन पे क्यों आता है? आते इसलिए हैं, बहुत सारे कारण हैं, आएंगे धीरे धीरे। मैं जैसे बोला हूँ, क्योंकि इसके ऊपर मेरे जीवन का तीस बत्तीस साल का अनुभव है और वो कल चला गया मेरे जीवन, मेरे लेबोरेटरी से या मेरे ज़िंदगी से। अच्छा मित्र था, जीवन के बहुत सारे अनुभव छुपा के रखा हूँ और मैं उसको, उसका कुंडली के साथ उसे बहुत करीब से देखा हूँ और जीवन का बहुत समय उसे भी दिया हूँ, आवश्यक से ज़्यादा, क्योंकि मुझे सीखना था, रिसर्च करना था। तो रिसर्चर्स तो पागल होते हैं, भले माँ बाप को टाइम नहीं दें, बेटा बेटी को टाइम नहीं दें, लेकिन अपने लेबोरेटरी मंकी को ज़्यादा टाइम देते हैं। तो हम लोग ऐसे ही ऑकल्ट साइंस के रिसर्चर हैं। तो सबसे पहला बात, ज़िंदगी में बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको पूर्व जन्म से कुछ शक्ति मिला रहता है। उसमें से एक शक्ति होता है वाणी सिद्धि शक्ति, जो जिसको बोल दें वो हो जाता है। कोई कोई इनको कालमुहा बोलता है और उनके पास ये शक्ति स्पेशली अगर शनि अष्टम में हो, द्वितीय में हो, राहु केतु का एक्सिस दो आठ का हो, अष्टम बृहस्पति वाले, कभी कभार शुक्र द्वितीय वाले भी, भी अगर कारकत्व प्राप्त कर रहा हो तो ऐसे लोग पनौती टाइप के अगर कुछ बोल दें बुरा तो होता है और प्रचंड रूप में होता है। मैं यहाँ तक देखा हूँ, एक मेरा रिलेटिव कजन सिस्टर थी, वो ऐसा उसका छोटी बहन को बोल दी कैंसर हो जाएगा जा, उसको हो गया, मुंह से तो श्राप निकल गया, निर्दोष को तो दंड दे दी, लेकिन उस दंड का परिणाम किसको भुगतना है, रिवर्स कहाँ जाएगा, मैं नहीं कहूँ, आप बताओ। इसी प्रकार जो लोग दूसरे को बिना दोष का अभिशाप और श्राप देते रहते हैं और श्राप देना उनका ताव और घमंड समझते हैं और श्राप दे के उनको लगता है कि हम जीत जाएंगे, जिसका दोष नहीं है लेकिन अपने मूर्खता, अहंकार, क्रोध, आवेश, अपने अज्ञानता, दुर्बुद्धि या फिर ग्रह दशा के कारण निर्दोष को भी अभिशाप देने लगते हैं। जा तेरा फट जाएगा, बिगड़ जाएगा, छुट जाएगा, मुड़ जाएगा, हट जाएगा, तट जाएगा, कट जाएगा, फट जाएगा, तेरा वंश नाश हो जाएगा, तेरा बच्चे मर जाएंगे, तेरा फुटकू हो जाएगा, तेरा ठुचकू हो जाएगा, तू विधवा हो जाएगी, तेरे को खाना नहीं मिलेगा, तू मेरे को ऐसा किया हो ऐसा हो जाएगा। बोल बोल के तो चले गए, उनको तो नहीं पता कि वो अपना ऊर्जा ख़त्म कर रहे हैं। और आके ताव दिखाते, मैं बोल दी, मैं बोल दिया, बोल दिया, ठहर तेरा निकलेगा, कितना बोलती हो बोल। और धीरे धीरे अपने एक समय आता है जब उनका वाणी सिद्धि खत्म हो जाता है। ऐसे बोल बोल के बोल बोल के उनके पास जो शक्ति है ऊपर वाला छीन लेता है। <clears throat> अशुभनाथ जो लोग होते हैं, लग्न में राहु, द्वितीय में शनि, <laughs> इस प्रकार का <laughs> ऐसा कॉम्बिनेशन देखा हूँ तो इसलिए याद आ गया। इतना प्रचंड वाणी सिद्धि, कोई मंत्र तंत्र पूजा पाठ नहीं। अच्छा, कुछ तांत्रिक लोग भी ऐसे लोगों को डराते हैं, जो लोग कुछ तंत्र वंत्र का सिद्धि कर लिया तो बोल देंगे जा तेरा बस फटा तो फटा, जा तेरा गाड़ी टूट जाएगा तो टूट गया। नया एकदम फुल टायर ब्रांड न्यू गाड़ी कल शोरूम से निकाले हो और बोल देंगे कि जा रास्ता में पंक्चर हो जाएगा, कोई कांटा नहीं रहेगा लेकिन पंक्चर होगा। कभी देखे हो ऐसा लोग? आप कुछ नहीं किए, आप उसका भला चाहते हो, लेकिन आपको अभिशाप दे दे कि जा मेरा एक एक आंसू का तेरे को कीमत चुकाना पड़ेगा, लेकिन आपको समझ में भी नहीं आया कि किस लिए आपका आंसू निकला है, किस लिए उसका आंसू निकला है, गलत फहमी से निकला है या सलत फहमी से निकला है, या किसी का और का दुख का कारण तुम हो और उसका अभिशाप किसी और को दे रहे हो। इतना जल्दी वाणी को जो गलत चलाता है, जिंदगी उसका अभिशाप से चलता है। ऐसे कंडीशन में ये एक कारण है, सब यही कारण नहीं कह रहा हूँ। शनि राहु आके लग्न में बैठ जाएं, द्वितीय भाव में बैठ जाएं, ये सब कष्ट, अष्टम में बैठ जाएं। अब तक तो पंद्रह दिन हुआ उसको मैं फलित नहीं कर पा रहा हूँ अष्टम पे राहु शनि का। नक्षत्र से लेके ग्रहबल सब देखने के बावजूद हजम नहीं हो पा रहे हैं। क्या कह रहा हूँ समझ में आ रहा है? ऐसे लोगों के कुंडली में श्रापित योग नहीं भी हो तो श्रापित योग भोगना पड़ता है, क्योंकि जब आप किसी को बिंदोष श्राप दे देते हो, उसको तो श्राप लग गया, जब वो श्राप भोग लेगा बिना दोष का, बिना दोष का उसको कष्ट भोगना मिल गया, उसके मन से जो आह है, जो टीज है, जो खून का आंसू है, वो रिवर्स आपके ऊपर आएगा। उसी का नाम है श्रापित दोष। आप अगर कुंडली में जब फलित करने के लिए लगो कि श्रापित दोष इतना भयंकर भारी श्राप, श्रापित दोष इसके अंदर क्यों आया। अच्छा, जिसके जीवन में श्रापित दोष रहते हैं ना, मैं बहुत से लोगों को देखा हूँ, बहुत लोग तो अच्छे अच्छे रहते हैं, कमा खाते हैं, पैसा का कमी नहीं रहता है, ठीक ठाक रहते हैं, लेकिन ऐसे श्रापित योग लग्न में हो गया हो और दोनों के लिए अकारक, सोचो राहु और शनि के लिए कर्क राशि तो उत्तम स्थान नहीं है, सिंह राशि लग्न तो उत्तम स्थान नहीं है। <coughs> हाँ, कुछ अच्छे फल भी देते हैं। मेष राशि तो कोई अच्छा स्थान नहीं है, वृश्चिक राशि तो दोनों के लिए बढ़िया नहीं है। तो ऐसे अगर विपरीत ग्रही हो जाते हैं और लग्न में या राशि पे आ जाते हैं, ऐसे लोग दूसरे के दया में जीने वाला, भीख मांग मांग के खाने वाला, कोई दे दिया तो खाया नहीं तो पड़ा रहा, मानसिक और शारीरिक लेवल से अक्षम और दूसरे के दया पे जीने वाला, और इतना बोझा जिंदगी भर ढोना मुश्किल, अपना शरीर ढो नहीं सकता। और इस जन्म में जो ऐसा श्राप देते देते गया, कुछ काम धंधा नहीं है, श्राप दे दिया, जा तेरा ऐसा हो जाएगा, फट जाएगा, मुड़ जाएगा। अगर उसका मात्राधिकता हुआ और प्रायश्चित नहीं हुआ, क्षमा प्रार्थना नहीं हुआ, इस जन्म में ऐसे मुंह बोले अभिशाप देने वाले बहुत लोग होते हैं। फिर अगला जन्म में लिख लो कि द्वितीय स्थान पे श्रापित बन के जन्म होगा। भारी कष्ट होता है ऐसे लोगों का। और अगर ये इसी योग को संभाल लिए और समझ गए तो बहुत राजयोग का भी परिणाम देता है। तो चलिए आगे आगे इसके ऊपर और खुलासा करेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।